बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। CS 403 के इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि finalterm के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। 45 लेक्चर में से ये कुछ टॉपिक्स हैं और शॉर्ट लॉन्ग का मैं आपको बता देती हूँ कौन से 5 मार्क्स के आते हैं, कौन से 3 या 2 के आते हैं। उसके अलावा finalterm की आप अच्छी preperation करें जिससे जो है आपकी परसेंटेज अच्छी आ जाए, आपका सी जी पी अच्छा आ जाए। midterm में जैसे कि जो है बहुत ही जो बुरा रिज़ल्ट आया है स्टूडेंट्स का, तो अगर आप finalterm में अच्छे मार्क्स लेते हैं, 50% टोटल जो है परसेंट आप लेते हैं 100 में से, और तो आपका इंशाल्लाह जो है अच्छा सी जी पी और अच्छी परसेंटेज बन जाएगी और अपने जो सब्जेक्ट्स हैं वो आप क्लियर कर लेंगे। उसके अलावा चैनल पर न्यू हैं तो चैनल का सब्सक्राइब कर दें। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है हमारे पास वो है डी नॉर्मलाइजेशन। इसको आपने कॉन्सेप्ट से पढ़ना है, इसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ज़रूरी है। इसके अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, शॉर्ट लॉन्ग में आएगा तो आप इजीली 3 मार्क्स का 2 मार्क्स का आप हल कर लेंगे। अ, वैसे जो है ये शॉर्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये शॉर्ट में ज़्यादातर आता है। अगर आप कॉन्सेप्ट से पढ़ेंगे तो आप लॉन्ग में आएगा तो आप इजीली जो है उसको तब भी सॉल्व कर सकते हैं। सेकेंड जो है वो है पार्टीशनिंग एंड इट्स टाइप। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है लॉन्ग के लिए, 5 मार्क्स का आता है और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पिछले काफ़ी पास्ट पेपर्स में आया है। आप इसको ज़रूर एक बार अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ लीजिएगा और इसके टाइप्स लाजमी पढ़िएगा क्योंकि ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और उसके अलावा जो है आपके पास है रेप्लिकेशन। ये जो है ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, डिफाइन रेप्लिकेशन आता है 2 मार्क्स का, लॉन्ग क्वेश्चन में नहीं आता। इसको अगर आप 2 टू 3 लाइंस जो हैं वो पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह जो है आपको फुल मार्क्स उसके मिल जाएंगे। फोर्थ जो है लेक्चर वो है हमारे पास basic commands of SQL, structure query language, select, insert, delete and create. तो आपने ये जो है इसको अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट से समझना है कि select, insert, delete and create किस तरह से एक स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज की बेसिक जो कमांड्स हैं, सेलेक्ट, इंसर्ट और डिलीट, क्रिएट, ये चार जो हैं स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज की बेसिक कमांड्स हैं। इनके आगे एक्सप्लेनेशन और कंसेप्चुअल अगर आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह जो है ये 5 मार्क्स का आता है, तो आपका ये जो क्वेश्चन है ये भी इजीली सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है D D L, D M L and D C L. ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि finalterm के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और पिछले 10 ईयर्स पास्ट पेपर्स में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आया है। उसके अलावा ज्वाइंस एंड इट्स टाइप, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, 5 मार्क्स का आया हुआ है, तो आप इसको भी एक बार ज़रूर अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ के पढ़ेंगे तो इजीली सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद है रेड लेवल, ये पेज नंबर 259 पे है। ये जो है ये शॉर्ट में भी आता है, लॉन्ग में भी आता है। इसको आप कॉन्सेप्ट से समझिएगा तो आप इजीली जो ये है सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद है हैशिंग। हैशिंग जो है ये एक शॉर्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थ्री मार्क्स का मस्ट आता है, काफ़ी पास्ट पेपर्स में आया है, आप इसको ज़रूर एक बार पढ़िएगा। उसके बाद है हैंडलिंग द कोलिजन, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट है और ये two to three past papers में लॉन्ग में भी आया है, लेकिन ज़्यादातर ये जो है शॉर्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंडेक्सिंग, ये जो है ये लॉन्ग के लिए फाइव मार्क्स का आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है और इसको अगर आप जो है कॉन्सेप्ट से समझेंगे और उसके अलावा फाइव टू सिक्स लाइन इसके लिखेंगे तो ईजिली जो है आपको फाइव मार्क्स मिल जाएंगे। उसके बाद है क्लस्टर्ड वेरियस अनक्लस्टर्ड इंडेक्सेस, ये भी एक लॉन्ग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये जो प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंडेक्सिंग है और क्लस्टर्ड वेरियस अनक्लस्टर्ड इंडेक्सिंग है, इनमें से एक लाजमी आता है फोर ज़ीरो थ्री के सब्जेक्ट में finalterm में। उसके अलावा है डेंस एंड स्पार्स इंडाइसिस, ये भी एक शॉर्ट क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स का ये भी आता है, इसको भी कॉन्सेप्ट से ज़रूर समझ के पढ़िएगा। टू टू थ्री लाइंस का भी लिखेंगे तो आपको इंशाल्लाह इजीली जो है मार्क्स मिल जाएंगे। उसके बाद है ट्रांजैक्शंस एंड स्केड्यूल्स, ये एक लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, फाइव मार्क्स का आता है, ये भी फाइव टू सिक्स लाइन्स अगर आप लिखेंगे तो इजीली फाइव नंबर्स जो है वो आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा deadlocks, prevention, detection and handling, ठीक है, ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है, define deadlock prevention, define detection, define handling, तो इसको जो है आप शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे ज़रूर याद कर लीजिएगा, टू टू थ्री मार्क्स का ये ज़रूर आता है। उसके बाद है प्रॉब्लम्स ऑफ टाइम स्टैम्पिंग, ये भी एक शॉर्ट क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स का मस्ट आता है, काफ़ी पास्ट पेपर्स में आया है, इसको भी ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके अलावा फोर्टी फाइव लेक्चर में से ये सिर्फ कुछ टॉपिक्स हैं जिनको आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह जो आपका पेपर है वो बहुत अच्छा जो है सॉल्व हो जाएगा। उसके अलावा अगर आपको किसी और सब्जेक्ट्स के चाहिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तो कमेंट में लाजमी बताइएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।